राहूल गांधी को लेकर पहले से ही देश की राजनीती में उबाल आया हुआ है। राहूल गांधी ने बीजेपी पर निशाना साधेते हुए सावरकर का नाम लेकर हमला किया था। दरसल बीते हफते शुकरवार 24 मार्च को सूरत की एक अदालत ने कॉंग्रिस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी को आपराधिक मानहानी मामले में दोशी पाया था। और उनके दो साल कैद की सजा सुनाई थी। राहूल गांधी को दो साल की सजा मिलने के बाद वहीं पर उनको जमानत दे दी गई थी। और पैसले के खिलाफ अपील करने के लिए 30 दिन का समय दिया था। इसके बाद लोक सभा में राहूल गांधी की सदसिता को रद्द कर दिया गया जिसके जवाब में कॉंग्रिस सहित सभी विपक्षी दल सड़कों पर उतराय और उन्होंने सरकार पर राजनितिक रूप से निशाना बनाने का आरुप लगाया। राहूल गांधी ने इस माम को लेकर निशाना साधा था। उन्होंने काहा था कि एक और बिर्सा मंडा जैसी महान शक्सित हैं जो अंग्रेजों के सामने जुकी नहीं और दूसरी और सावरकर हैं जो अंग्रेजों से माफी मांग रहे थे उन्होंने कहा था कि सावरकर जी दो-तिन साल उन्हें अंडमान में बंद कर दिया तो उन्होंने चिठी लिखना शुरू कर दी कि हमें माफ कर दो राहूल ने चिठी पेश करते हुँ दावा किया था कि ये सावरकर ने लिखी थी इस मामले में रंजीत सावरकर ने मुंबई के शेवाजी पार के थाने में राहूल के खिलाफ शिकायत की थी खेर राहूल गांधी की लोकसबा सदसता जाने के बाद तमाम विपक्ष उनके साथ खड़ा दिखाई दे रहा है तो वहीं कॉंग्रिस भी लगातार बीजेपी और प्रधान मंत्री मोदी के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है अब माना जा रहा है कि राहूल गांधी का सरकारी बंगला भी उनसे चिन सकता है और इस मामले में जल्दी कारवाई के संकेत मिल रही है तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए One India Hindi